नमस्कार, मैं हूं जानिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त देश की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को आरामबाग में बहत्तर सौ करोड़ रुपए की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास और लोकार्पण किया। इसके बाद पीएम मोदी ने एक सभा को संबोधित करते हुए कहा कि 21वीं सदी का भारत तेज गति से आगे बढ़ रहा है। हम सभी ने मिलकर दो तक विकसित भारत बनाने का लक्ष्य तय किया है। देश का गरीब, किसान, महिला और युवा हमारी प्राथमिकता है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बिहार में आरजेडी को एक और बड़ा झटका लगा है। भभुआ से पार्टी विधायक भरत बिंद ने पार्टी का साथ छोड़ दिया है। शुक्रवार को विधानसभा सत्र के दौरान भरत बिंद सत्ता पक्ष में जाकर बैठ गए। उनके इस कदम के बाद से साफ हो गया कि वो एनडीए में शामिल हो गए हैं। हालांकि वो किस पार्टी में शामिल होंगे, अभी इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, बेंगलुरु के राजाजी नगर में द रामेश्वरम कैफे में धमाका हुआ है। इस दौरान हादसे में कई लोगों को चोट लगने की भी जानकारी सामने आई है। बेंगलुरु के व्हाइट फील्ड में रामेश्वरम कैफे में विस्फोट के बाद कम से कम चार लोग घायल हो गए। घायलों में तीन कर्मचारी और एक ग्राहक शामिल है। ये कैफे बेंगलुरु के सबसे लोकप्रिय फूड जॉइंट्स में से एक है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल और वरिष्ठ कांग्रेस नेता अजीज कुरैशी का लंबी बीमारी के बाद शुक्रवार को निधन हो गया। परिवार के एक सदस्य ने इस बात की सूचना दी है। उनके निधन की खबर से सियासी गलियारों में शोक की लहर छाई हुई है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, आईपीएस अधिकारी अनुराग अग्रवाल को संसद सुरक्षा का प्रमुख नियुक्त किया जाएगा। इसकी जानकारी एक आधिकारिक आदेश में दी गई। वर्तमान में सीआरपीएफ में महानिरीक्षक असम मेघालय कैडर के उन्नीस सौ अट्ठानवे बैच के अधिकारी को तीन साल के लिए संयुक्त सचिव सुरक्षा नियुक्त किया गया है। जेएस सुरक्षा का पद पारंपरिक रूप से एक आईपीएस अधिकारी के पास होता है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, लोकसभा चुनाव से ठीक पहले एक बार फिर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी फिर मध्य प्रदेश पहुंच रहे हैं। राहुल 2 मार्च को भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर राज्य में प्रवेश करेंगे। मध्य प्रदेश में ये यात्रा पांच दिन रहेगी। मुरैना से शुरू होकर ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, शाजापुर, उज्जैन होते हुए रतलाम के बाद राजस्थान में फिर प्रवेश करेगी। राहुल अपनी इस यात्रा के दौरान मुरैना से उज्जैन तक अलग अलग समूहों में संवाद करेंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश से लोकसभा की सियासी जंग में उतर सकती हैं। इस बात की चर्चा जोरों शोरों पर है कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी रायबरेली से 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ सकती हैं। जानकारी के मुताबिक कांग्रेस की नई रणनीति के तहत रायबरेली से प्रियंका गांधी के मैदान में नहीं उतरने पर दलित और अमेठी ब्राह्मण चेहरे पर दांव लगा सकती है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, पंजाब में बेखौफ अपराधियों ने शुक्रवार की सुबह आप नेता की गोली मारकर हत्या कर दी। मामला तरनतारन जिले का है। फतेहाबाद रेलवे गेट के पास वारदात को अंजाम दिया गया। पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। हत्यारों ने आप नेता को पांच गोलियां मारी हैं। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, कर्नाटक में राज्य अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने उनतीस फरवरी को जातिगत जनगणना रिपोर्ट सरकार को सौंप दी। इसे सामाजिक आर्थिक सर्वे नाम दिया गया है। भाजपा समेत कांग्रेस के कई नेताओं ने रिपोर्ट पर आपत्ति जताई है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, नौकरशाह से अभिनेता बने के शिवरामन का 70 साल की उम्र में निधन हो गया। वो स्वास्थ्य से जुड़ी कई तकलीफों से एक साथ जूझ रहे थे। उन्हें एक निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, लेकिन वहां उनकी तबीयत ज्यादा बिगड़ने की वजह से उनका निधन हो गया। शिवराम पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने कन्नड़ भाषा में संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा पास की थी। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग फंक्शन आज से गुजरात के जामनगर में शुरू हो रहे हैं। ये तीन दिवसीय आयोजन काफी भव्य है, जिसमें देश और विदेश के तमाम चर्चित सितारे शामिल हुए हैं। मेहमानों के पहुंचने का सिलसिला जारी है। इस कार्यक्रम में पॉप स्टार रिहाना भी आई हैं और वो परफॉर्म करेंगी। अनंत से पहले आकाश और ईशा अंबानी के शादी के कार्यक्रमों में भी विदेशी पॉप स्टार्स ने रौनक बढ़ाई थी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।